नमस्कार दोस्तों, आज हम बना रहे हैं methi ki muthiya. ये एक ऑथेंटिक डिश है जो टेस्टी भी है, हेल्दी भी है और अपने घर में जो इंग्रेडिएंट अवेलेबल है उससे ही बन जाती है। इसके लिए मेथी लेना है। मेथी को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद उसको धो लेना है। धोने के बाद आप इसको कट कर लीजिए। तो लगभग दो कटोरी जैसी मेथी है। मेथी के लिए मैंने वन फोर्थ कटोरी बेसन का आटा डाला है और आधी कटोरी डाला है मेथी बाजरे का आटा। उसके साथ ही मुझे अजवाइन डालना है। अजवाइन को थोड़ा सा मसल लो हाथ से, अजवाइन डाल दो। एक चम्मच शक्कर डाल दी है। यहाँ पे मैंने लहसुन, हरी मिर्च और जीरे का क्रश डाल दिया है। उसके साथ ही स्वादानुसार नमक डाल देना है। दो चम्मच दही डालना है, आधा चम्मच नींबू का रस डालना है, एक चुटकी भर हींग डालना है। उसके साथ ही एक चम्मच डाल देना है तिल और एक टीस्पून डालना है हल्दी पाउडर। यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं किया है, वैसे ही धनिया पाउडर का भी यूज़ नहीं किया क्योंकि मेथी को अपना एक बहुत ही बढ़िया ऐसा टेस्ट रहता है। चम्मच भर तेल भी डाल दो और इसको मिक्स करना है। पहले बिना पानी डाले ही इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लो, अच्छे से मसल मसल का मिक्स कर लो। फिर इसे थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको अच्छे से गूंद लेना है। जैसे हम आटा गूंदते हैं वैसे ही गूंदना है। देखो इस तरह के पानी की मात्रा बहुत ही कम लगती है, लगभग चार पाँच चम्मच पानी लग गया है। इसको अपने हाथ से इस तरह से muthiya का शेप दे दो। उसके ऊपर से थोड़ा सा तेल से इसको ग्रीस कर लेना है और इसको स्टीम करना है। इसको स्टीम करने में लगभग बारह मिनट लग जाते हैं। तो मैं इसको स्टीम कर रही हूँ। अगर आपके पास बाजरे का आटा नहीं है तो ओनली बेसन के आटे से भी बन जाती है, या फिर ज्वार या फिर नाचनी का आटा भी यूज़ कर सकते हो। तो बारह मिनट तक हम इसको अच्छे से स्टीम कर लेंगे। ये एक ऑथेंटिक डिश है, टेस्टी है, हेल्दी है और कॉम्बिनेशन में आप मेथी और बाजरा बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें सारे स्वाद भी है, कड़वा, तीखा, मीठा, खट्टा, तो ये सारे टेस्ट से भरपूर है, हेल्थ से भरपूर है और साहित्य इंग्रेडिएंट जो है बहुत ही कम लगता है और बस पंद्रह से बीस मिनट में तैयार हो जाती है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हो या फिर हम इसको भी तड़का लगाएंगे। इसके लिए कढ़ाई में दो चम्मच तेल लिया है। तेल में राई डाल दो। राई चटकने के बाद हींग डाल दो। हींग के बाद एक चम्मच डाल देना है मुझे तिल और उसके बाद मुठियों के छोटे छोटे टुकड़े करके डालना है। ज़्यादा तो छोटे भी नहीं करना है और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। नमक हमने muthiya बनाते वक्त ही डाला था, हींग भी डाला था, लेकिन और थोड़ा सा हींग और तिल डालेंगे तो टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। इस तरह से इसको एक बार एक से दो मिनट तक चला लेंगे कि आपकी muthiya तैयार है। तो ये muthiya घर पे ज़रूर बनाना है। अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.